हलो एब्रीबन आज की रेसिपी है पालक पनीर भर्जी तो इसका सामान देख लेते हैं बारिक कटे हुए पालक की पत्ते 4 कप, किसा हुआ पनीर 2 कप, छोटे कटे प्यास 1 कप, छोटे कटे हुए टमाटर 1 कप, बारिक कटे हुए लहसान 1 बड़ा चमाच, हरी मृच गटा हुआ 1 चमाच नमाक एक छोटी चमच है आवशकता नसार लाल मिज पौडर एक छोटी चमच धनिया पौडर एक छोटी चमच जीरा पौडर आधी चोटी चमच गरम मसाला पौडर एक छोटी चमच तेल चाट बर चमच घी एक छोटा चमच है आवशकता नसार जीरा के दाने 1 चोटी चामच, तेज़ बती 1-2 सबसे पहले गरम पैन में तेल डालेंगे 4 जाणबर चामच तेल अच्छी तरसे गरम होने पर उसमें डालेंगे 2 तेज पती एक छोटी चामच जीरा इनको अच्छा तरसे भून लेंगे अब इसमें बारीक कटा हुआ लेसन डालेंगे बड़ा चमच अच्छी तरह से मिला कर गोल्डेन ब्राउन कलर आने तक अच्छी तरह से भून लेंगे गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है और बहुत अच्छी खुश्टी भी आ गई है अब इसमें कटे हुए प्यास डालेंगे एक कप अच्छी तरह से मिला लेंगे और इसे एक मिनिट तक के लिए भून लेंगे कटा हुआ हरी मरिज डालेंगे एक छोटी चमच अच्छी तरह से अब इन्हें हलका गोल्डन ब्राउन कलर आने तक हुणना है यह गोल्डन ब्राउन हो गया है अब इसमें कटे हुए टमाटर डालेंगे एक कप अच्छी तरह से मिला लेंगे और अब टमाटर को हलका नरम होने तक पकाना है दो से तीन मिनिट तक अच्छी तरह से पका ले लाल मेच पाउडर एकचूटी चमच जीरा पौडर अधिछूटी चमच दनिया पौडर एक चूटी चमच अब इन सब को बहुत अच्छी तरह से मिला लेंगे और एक से दो मिनित तक के लिए मसालों को अच्छी तरह से भोल लेंगे जब तक कि उसमें से तेल ना छोड़ते यहां पर मसाली अच्छी तरह से भोल गया है और तेल फी छोड़ दिया है अब इसमें बारिक कटे हुए पालक के पत्ते डालेंगे 4 कप अच्छी तरह से मिला लेंगे और एक से दो मिनिट तक पका कर साग को थोड़ा सा नरम कर लेंगे साग यहाँ पर थोड़ा सा नरम हो चुका है अब इसे ठाक देंगे और तीन से चार मिनिट तक धीमी आज पर अच्छी तरह से पका लेंगे अच्छी तरह से पक चुका है इसमें थोड़ा जादा पानी है तो इसको एक से दो मिनिट तक अच्छी तरह से पका कर इसका पानी सुखा लेंगे बीच बीच में चलाते हुए पकाते जाएं ताकि नीचे से ना लगे यहां पर इसका पानी थोड़ा सा सूप गया है और यह काड़ा हो गया है अब इसमें किसा हुआ पानी यी डालेंगे दो कब अच्छी तरह से मिला लेंगे मैंने यहां पर हल्दी नहीं डाली है आप चाहे तो अपने हिसाब से डाल सकते हैं और अब इसे सिर्फ एक मिनिट तक के लिए अच्छे तरह से पका लेंगे बहुत जादा नहीं पकाना है अब आज बन कर देंगे और इसमें गरम असाला पाउडर डालेंगे एक छोटी चमच घी एक छोटी चमच अब फिर से अच्छे तरह से मिला लेंगे आप अपनी पूरी तरह से बन कर तयार है यह पालक पनीर भुझी आप रोटी पराठा नान चावल सभी के साथ खा सकते हैं बहुत ही टेस्टी रेसिपी है जो बहुत ही आज़ानी से बना सकते हैं तो घर पर बना कर ज़रूर ट्राइ कीजिए उपर से ग्रेटिट पनीर से इस तरह से कार्णीश कर देंगे अगर आपको आज की यह रेसिपी पसंद आई हूँ तो मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले फिर मिलते हैं किसी अमेजिंग रेसिपी के साथ थैंक्स वर वाचिंग